नमस्कार मित्रों, कैसे आए? आशा करता हूँ सब ठीक होंगे। और मित्रों, मैं अभी oman में हूँ और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है, वो आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं, ये जो बिजली की लाइन जा रही है ऊपर। और मैं यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त हार्ड टेरेन में खड़ा हूँ, फ्योर्ड ऑफ कसाब। तो गूगल मैप पे भी आपको बताएगा कि कितनी हार्ड है ये जियोग्राफिक लोकेशन। चारों तरफ यहाँ लाइमस्टोन की पहाड़ियाँ हैं और बहुत ही मतलब कठिन है यहाँ पे रोड वगैरह बनाना। लेकिन इस फ्योर्ड के अंदर, फ्योर्ड वो समुद्र की जगह होती है जो संकरी होती है और चारों तरफ से पहाड़ियों से, खड़ी पहाड़ियों से घिरी होती है, बीच में समुद्र होता है। यहाँ पे रोड बनाना मुश्किल है। मोस्टली यहाँ पे जो अंदर गांव है उन गांवों के लिए सिर्फ स्पीड बोट ही आती जाती है। जो गांव वाले खुद की स्पीड बोट रखते हैं वही वैसे ही आ जा सकते हैं। रोड ऑलमोस्ट नामुमकिन है यहाँ पे बनाना, तो पानी से आ जाते हैं। लेकिन जो इलेक्ट्रिक लाइन है वो लोग कैसे मेंटेन करते हैं और अभी से नहीं काफ़ी समय से, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सामने मित्रों देखिए, ये जो बिजली के खंभे हैं, अगर आप देखेंगे तो ये कोई मेटल के या सीमेंट के बने हुए नहीं है, ये लकड़ी के बने हुए खंभे हैं। और ये लकड़ी नॉर्थ अफ्रीका से मंगाई हुई लकड़ी है, एक विशेष प्रकार की लकड़ी है। क्योंकि मित्रों इस जगह पे, इस जियोग्राफिक लोकेशन पे बारिश बहुत ही कम होती है, तो यहाँ पे जीव जंतु तो उतने ज़्यादा है नहीं, तो उस वजह से यहाँ पे ये जो टर्माइट है, ज़मीन में जो दीमक है वो लगती नहीं लकड़ी को, और बारिश की वजह से ख़राब भी नहीं होता क्योंकि बारिश बहुत कम होती है। oman में जितने भी पुरानी जो इलेक्ट्रिक लाइन है, बिजली के खंभे हैं, वो लकड़ी के बने हुए हैं। आप देखेंगे, क्योंकि 1970 के दशक में जब सुल्तान काबूस का यहाँ पे राज आया था, तो सुल्तान काबूस के समय में ही जो ऑयल की रेवेन्यू होती थी, जो तेल बेच के जो पैसा आया था, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर में हैवी इन्वेस्टमेंट किया गया सुल्तान काबूस के समय में। तो इतना हार्ड टेरेन होते हुए भी बहुत पैसे लगा के भी लोगों को बिजली की सुविधा उपलब्ध करवाई। यहाँ की जो oman में मित्रों सुल्तान का राज होता है, यहाँ की जो सरकार है उसका सर्वे सर्वा जो सुल्तान होता है। तो ये सुल्तान काबूस जो पूर्ववत सुल्तान थे, जिनका 1920 में देहांत हो चुका है, उनके टाइम में ये लाइन बिछाई गई थी, ये लकड़ी की लाइन। इवन देखिए अभी पहाड़ियों में आप देखेंगे तो कितनी हार्ड टेरेन में यहाँ पे बिजली की लाइन बिछाना बहुत ही टेढ़ा काम है। जिग जैग इस प्रकार से लाइन को लाया गया और काफ़ी खर्चीला, और इवन मेंटेनेंस भी अभी भी कितना मैन पावर की ज़रूरत पड़ती है अगर कुछ फॉल्ट आ जाए लाइन में। ये लाइन आगे जो लास्ट गांव है इस फ्योर्ड का, सीबी गांव, उस सीबी गांव तक यहाँ पे जाती है, जो यहाँ से स्क्रीन पे विजिबल तो नहीं है उतना, लेकिन ये पहाड़ियों की दूसरी साइड में लोकेटेड है।
ये नज़दीक से मित्रों देखिए, ये जो खंबा है ये कुछ इस प्रकार की लकड़ी है। तो इस प्रकार से मित्रों इतने हार्ड टेरेन में भी इन लोगों ने सॉल्यूशन निकाला कि उस समय क्योंकि मेटल के खंभों की उतनी अवेलेबिलिटी नहीं थी, आजकल तो खैर मेटल के खंभे आने लग गए, लोहे के या स्टील के। तो अभी भी ये मतलब तीस साल से ज़्यादा पुराने हैं, लेकिन ये लकड़ी इतनी मजबूत है कि अभी भी चल रही है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, जो नए व्यूअर्स है प्लीज़ चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद मित्रों।